नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं लेकर कार्यक्रम ज्योतिष जिज्ञासा, एक ऐसा कार्यक्रम जहां मैं आपकी जन्म कुंडली से संबंधित प्रश्नों का जवाब देता हूं, शांति करता हूं जिज्ञासाओं की जो निरंतर आपके मन में उत्पन्न हो रहे हों। तो चलिए बिना विलंब किए ये कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। प्रारंभ में ही बता दूं कि आज ज्योतिष जिज्ञासा के इस कार्यक्रम में जितने भी प्रश्न सम्मिलित किए गए हैं, लगभग सभी प्रश्न सार्वभौमिक ही हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला प्रश्न जो है वो कौशल्या त्रिपाठी जी का है। इन्होंने पूछा है, मेरे बेटे की कुंडली में संतान भाव पर राहु की और बहू की कुंडली में संतान भाव पर सूर्य की दृष्टि है। दोनों की कुंडली में गुरु नीच के हैं। विवाह को पांच साल हो गए, अभी तक बच्चा नहीं हुआ। जब मैंने आपका कार्यक्रम देखना शुरू किया तब मुझे पता चला ये लड़के की जो राशि है वो कर्क और बहू की जो राशि है ये सिंह है। यानी इनको ये भी पता चला कि दोनों की राशियां भी नहीं मिलती। मैंने इस पर भी चर्चा करके आपको बताया था कि वर और कन्या दोनों की राशियां सम विषम नहीं होनी चाहिए। अगर सम लड़के का है तो लड़की का भी सम हो, विषम लड़के का है तो लड़की का भी विषम हो, यानी दोनों का एक जैसा होना चाहिए। लेकिन उस समय पंडित जी ने गुण मिलाकर बता दिया था सब ठीक है। अब बताइए हम क्या करें। देखिए अब तो क्या किया जा सकता है, इंतजार करिए। हालांकि मैंने अपने कार्यक्रमों में कई बार ये बात बताया है लोगों को कि मैंने सम विषम राशियों में भी बच्चे होते देखे हैं, ना नहीं है। मैंने ये नहीं कभी कहा अपने कार्यक्रम में कि सम विषम राशि के चलते बच्चे नहीं होंगे। मैंने कहा उसमें भी दिक्कत आएगी, देरी होगी। मैंने कई बार अपने कार्यक्रम में इस बात का जिक्र किया है कि किसी के यहाँ मैंने देखा दो साल में और कोई अभी भी दस साल से इंतजार कर रहा है। अब आप पांच साल का आपके यहाँ ही एक उदाहरण दिखाई पड़ रहा है। देखिए आपने जितनी स्थितियां बताई हैं, जैसे कि लड़के की कुंडली में संतान भाव पर राहु की दृष्टि, लड़की की कुंडली में संतान भाव पर सूर्य की दृष्टि, ये दोनों के दोनों विच्छेदात्मक ग्रह हैं। संतान भाव पर इनकी दृष्टि का पड़ना संतान को विलंबित करने वाला माना गया है। अब ऊपर से दोनों की कुंडली में देवगुरु बृहस्पति नीच के हैं तो संतान कारक भी नीच के हुए हैं। तो यहाँ एक तरह से देखा जाए तो भाव कारक पीड़ित है और भाव भी पीड़ित है। अब कहीं अगर इन लोगों की कुंडली में भावपति भी पीड़ित हुए तब तो मुश्किल ही हो जाएगी।
क्योंकि याद रखिए कि संतान उत्पत्ति के लिए दोनों की कुंडलियों में कुछ तो बल होना चाहिए। पर ठीक है, अब ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है तो दो ही बातें हैं। सबसे पहले तो बहू से कह करके अपने प्रदोष का व्रत कराइए, बेटे से कहिए कि गुरुवार का व्रत करे, मद्यपान मांसाहार भूलकर भी ना करे और बड़े बुजुर्ग का आशीर्वाद ले। घर के आसपास कोई मंदिर हो तो मंदिर में जाए, नित्य जाकर के दर्शन करे, हो सके तो मंदिर के साफ सफाई में हिस्सा ले और साथ ही साथ त्रिपिंडी श्राद्ध कराइए बेटे बहू दोनों से। और आप भी खुद भी आप अपने लिए जब आपने ये प्रश्न पूछा है कि ऐसी स्थिति आपके यहाँ है तो आप खुद भी अपने पितरों से प्रार्थना करिए। याद रखिए, आपके यहाँ अगर बच्चा नहीं होता तो ये आपके लिए जितना पीड़ादायी है, दुखदायी है, उतना ही पीड़ादायी दुखदायी आपके पूर्वजों के लिए भी है। वो भी बड़े दुखी होते हैं इस चीज से। तो आपको उनसे भी प्रार्थना करनी है। रोज एक घी का दिया उनके नाम से जलाइए और प्रार्थना करिए। सुमन पुरोहित हैं, इन्होंने पूछा है मेरे बेटे की कुंडली में देवगुरु नीच राशि में दूसरे भाव में बैठे हैं और शनि और राहु दोनों से दृष्ट हैं, क्या गुरु का नीच भंग होगा, धन की स्थिति कैसी होगी? बड़ा अच्छा प्रश्न है। बेटे की कुंडली में इन्होंने लिखा है कि देवगुरु बृहस्पति नीच राशि में दूसरे भाव में बैठे, यानी धनु लग्न की कुंडली हुई। अब इनका कहना है कि शनि और राहु दोनों से दृष्ट है। अब गौर करिए तो शनि की दृष्टि से नीच भंग माना जाएगा, बड़ा कमाल का तर्क हुआ यहाँ पर। राहु की दृष्टि पड़ रही तो देवगुरु बृहस्पति द्वितीय भाव के कारक हैं। अब देवगुरु बृहस्पति की दूसरे भावगत होने पर दो दो विच्छेदात्मक ग्रह की दृष्टि का पड़ना, अब गौर करिए तो लग्नेश, ये बड़ा कमाल का सिद्धांत है, यह क्या स्थिति उत्पन्न होगी जरा समझने का प्रयत्न करिए कि ज्योतिष कहता है कि लग्नेश जहां बैठेंगे उस भाव की वृद्धि करेंगे क्योंकि वो लग्नेश हैं। अब धन भाव में बैठेंगे तो धन की वृद्धि करेंगे, तो यह तो अच्छी बात हुई, परंतु वो नीच राशि में बैठे हैं। चलिए शनि की दृष्टि से नीच भंग हुआ, परंतु शनि खुद विच्छेदात्मक दृष्टि डालेंगे। मैंने बताया था कि शनि अगर अपने ही घर को देख रहे हैं, शनि यहां दूसरे भाव को देख रहे हैं, किसका घर है? उन्हीं का घर है। लेकिन शनि अगर अपने ही घर को देखेंगे तो उस भाव से संबंधित रिश्तों को तोड़ देंगे। लेकिन यहां धन भाव में बैठ करके पैतृक संपत्ति से भी विच्छेद की स्थिति उत्पन्न कराएंगे और धन संचित होने में भी दिक्कत लाएंगे। तो साथ ही साथ राहु की भी दृष्टि यही करेगी। लेकिन एक कमाल की बात है, चूंकि लग्नेश स्वयं देवगुरु बृहस्पति धन भाव में बैठे हैं, वो धनकारक भी हैं, तो भाव कारको भावनाशय वाला सिद्धांत यहां लागू होता है, परंतु लग्नेश का एक सिद्धांत है कि जहां बैठेंगे उस भाव की वृद्धि भी करेंगे। फलतः इस जातक के पास धन आगमन तो होता रहेगा, पर धन संचयन को लेकर के सदैव चिंता परेशानी बनी रहेगी। पैतृक संपत्ति है तो उस मामले में भी दिक्कत और परेशानियों का सामना इस बालक को करना पड़ेगा। मनोज कुमार साहू जी हैं, इन्होंने पूछा है भाग्येश और द्वादशेश दोनों लग्न में हैं, भाग्येश और लग्न, लग्नेश, द्वादशेश दोनों लग्न में हैं, भाग्य भाव और द्वादश भाव के स्वामी लग्न में, तो क्या मेरा विकास विदेश में होगा? मैं दो बार विदेश जाकर के लौट आया हूं, वहां जाते ही मेरी तबीयत खराब हो जाती है, क्या करना चाहिए?
लग्नेश नहीं, भाग्येश और द्वादशेश लग्न में है। हाँ, ये तो बात है कि भाग्य भाव का स्वामी और लग्न का स्वामी, द्वादश का स्वामी यदि लग्न में ही है तो विदेश में ही आपका भाग्योदय माना जाएगा। क्यों, क्या करना चाहिए? देखिए, सबसे पहले तो एक चीज देख लीजिए कि स्वास्थ्य क्यों खराब हो रहा है। आप एक काम करिए, मेरे द्वारा एक बनाया वीडियो है, अभी कल भी Prachya Jyotish Vigyan पर कल या परसों के दिनों मैंने एक वीडियो डाला था कि नवमांसाधिपति लाभेश के नवमांसाधिपति से लाभ की स्थिति को जानना, दिशा को जानना। आप दो तीन चीजों का ध्यान रखिए। पहले तो देखिए कि लाभेश और भाग्येश की दिशा कौन सी है, लाभेश और भाग्येश की दिशा देखिए। और दूसरा जो मैंने Prachya Jyotish पर वीडियो बनाया कि लाभेश के नवमांसाधिपति की स्थिति को देखिए, उनकी दिशा को देखिए। तो इससे भी पहले आप दिशा तय करिए कि इन तीनों में से, ये थोड़ा सा गहन विषय है, समझना पड़ेगा, एक ज्योतिष जिज्ञासा में अकेले तो मैं इसको नहीं समझा सकूंगा, लेकिन इतना समझिए, आप सबसे सरल ये समझ लीजिए, जो सबसे सरल है पहला पॉइंट कि लाभेश की दिशा में जाने का प्रयत्न करिए, वहां लाभ अवश्य होगा, आप स्वस्थ भी रहेंगे। अगर स्वास्थ्य को लेकर के चिंता ज्यादा दिखाई पड़ती है तो आप भाग्येश की दिशा में जाइए, यानी जन्म कुंडली के नवम भाव के जो स्वामी हैं उनकी दिशा में जाकर के। अब देखिए क्या है कि ज्योतिष के कुछ पॉइंट इतने कठिन हैं कि इनको समझाना ऐसे मुश्किल हो सकता है। जैसे मान लिया जाए कि मैंने कह दिया कि नवमेश की दिशा में चले जाइए, तो हो सकता है नवम भाव पीड़ित हो, नवम भाव पीड़ित हो तो नवमेश की दिशा ठीक नहीं होगी। अब ज्योतिष का दूसरा सिद्धांत यहां लागू करना होगा कि नवम भावपति जिस राशि में बैठे हैं उस ग्रह की दिशा में जाना ठीक होगा। अब चलिए, मैंने देखा कि नवम भाव के स्वामी जिस राशि में बैठे हैं उसका राशिपति नीच राशि में बैठा है, तो भी ये भाव पीड़ित माना जाएगा, तो भी कोई खासा बल नहीं मिलेगा। तो इस स्थिति में हमें और आगे बढ़ना पड़ेगा, जाकर के देखना पड़ेगा कि लाभेश का जो नवमांसाधिपति है वो कैसी स्थिति में है, उसके पास कितना बल है, वो किस राशि में बैठा है, उस दिशा में जातक को भेजना होगा। देखिए, प्रथम पक्ष तो यही कहता है कि आप लाभेश या नवमेश की दिशा में चले जाइए, ये प्रथम पक्ष हुआ। यहां तक ज्योतिष एक सामान्य स्तर पर आपको चीजों को समझा रहा है। लेकिन कई बार क्या होता है, कभी तो इसमें थोड़ी और गहराई से जब तक नहीं उतरेंगे तब तक हमें मोती नहीं मिल पाता। अब मान लिया जाए ये पीड़ित हुआ, ये भाव ही पीड़ित हुआ, तो रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। आप कहेंगे कि shastri जी आपने सिद्धांत तो बताया था, मुझे तो नुकसान हुआ। नहीं, नुकसान इसलिए हुआ क्योंकि उसको अच्छे से समझा नहीं गया। सिद्धांत थोड़ा और आगे है, अगर यहां पर बात नहीं बनी तो हम थोड़ा और आगे जाके देखेंगे। लेकिन साधारण शब्दों में कहूं तो इतना तय जाने कि लाभेश या नवमेश, अगर आपका स्वास्थ्य वाला समस्या उत्पन्न हो रहा है तो आप नवमेश की दिशा में जाइए, स्वास्थ्य की समस्या नहीं होगी। कृपा शंकर भदौरिया जी हैं, ये भी यही विदेश से ही संबंधित प्रश्न पूछ रहे हैं। ये पूछ रहे हैं कि भाग्यभाव का स्वामी द्वादश और लग्नेश भी द्वादश में है, भाग्य साथ नहीं देता। ज्योतिषी से पूछा तो वो कहते हैं विदेश जाने से भाग्योदय होगा। मेरी उम्र 45 वर्ष है, अब विदेश जाना कैसे संभव है, क्या उपाय करूं? बात तो सही है आपकी, और ये भी सही है कि ज्योतिषी ने जो बताया ये भी सही बताया है। अब देखा जाए तो भाग्य भाव का स्वामी द्वादश भाव का स्वामी और लग्नेश, भाग्य का स्वामी द्वादश और लग्नेश भी द्वादश, तो सीधी सी बात है लग्नेश द्वादश में है, भाग्येश द्वादश में है, तो विदेश में ही आपका भाग्योदय है, इसमें तो कहीं कोई दो मत है ही नहीं। अब रही बात कि भाग्योदय के लिए उम्र भी आपकी काफी हो चुकी है, 45 वर्ष की आप उम्र बता रहे हैं, अब इतना आसान भी नहीं होता विदेश में जाकर के बस जाना और आसानी से वहां जाकर के टिक पाना।
एक काम करिए, अभी जो सूत्र मैंने आपको बताया ये सिद्धांत आप भी लागू करिए। आप लाभेश या भाग्येश की दिशा में स्वदेश में ही जन्मस्थल से दूर चले जाइए, जहां आपका हो सकता है आप अभी भी जन्मस्थल से दूर हो, लेकिन अपने भाग्येश या लाभेश की दिशा में जन्मस्थल से दूर हो जाइए, लाभ हो जाएगा। विदेश नहीं जा पा रहे हैं कोई बात नहीं। वीरेंद्र ओझा जी हैं, इन्होंने पूछा है, मेरी बेटी की कुंडली में कुंडली मकर लग्न की है, जिसमें तीन ग्रह सूर्य, शुक्र और चंद्रमा नीच के हैं और शनि पर राहु की दृष्टि है, क्या यह कुंडली श्रापित है? उसका कोई भी काम नहीं बन पा रहा है। देखिए, वैसे तो देखा जाए तो तीन ग्रह का नीच होना भी अपने आप में बड़ा फायदेमंद माना गया है, लेकिन हाँ, शनि राहु का यहाँ संबंध बन रहा है। राहु की दृष्टि शनि पर पड़ने से भी कई बार जीवन काल में संघर्ष की स्थिति उत्पन्न होने लगती है। देखिए, अगर किसी भी कुंडली में ऐसी स्थिति उत्पन्न हो रही हो जहां ऐसा प्रतीत हो, आपकी बातों से जितना मुझे प्रतीत हो रहा है, मैं इसीलिए आज के कार्यक्रम को सार्वभौमिक कह रहा हूं कि मान लिया जाए कहीं से भी आपको प्रतीत हो रहा है कि श्रापित स्थिति उत्पन्न हो रही है, तो इसके लिए दो तीन उपाय है मैं आपको बताना चाहता हूं। एक, नियमित निरंतर घर के आसपास कोई भी मंदिर हो वहां नित्य जाकर के दर्शन करिए। नित्य दर्शन करने से किसी भी तरह के श्राप की स्थिति से मुक्ति मिल जाती है। यह है पहला उपाय। दूसरा उपाय, जब भी ऐसी स्थिति उत्पन्न आपको लग रही हो कि नहीं मेरी कुंडली में श्रापित स्थिति है, मेरा विकास नहीं हो रहा है, तो दर्शन के साथ साथ मंदिर के साफ सफाई का हिस्सा बनिए, गुरु दीक्षा लेकर के गुरु मंत्र का जप करिए, इससे जरूर लाभ होगा। नीतू चौरसिया जिन्हें पूछा है, मेरे पति की कुंडली में सूर्य नीच राशि में है और द्वितीय भाव पर शनि और राहु दोनों की दृष्टि है, पिता और माता से उनके संबंध ठीक नहीं है, क्या पैतृक संपत्ति हमें प्राप्त होगी? मेरे पति की कुंडली में सूर्य नीच राशि में है और द्वितीय भाव पर शनि और राहु दोनों की दृष्टि है, पिता और माता से उनके संबंध ठीक नहीं है, क्या पैतृक संपत्ति हमें प्राप्त होगी? बुरा मत मानिए, जब माता पिता से संबंध ही ठीक नहीं है तो संबंध रूपी धन तो ऑलरेडी आपको नहीं प्राप्त हुआ है, तो अब कौन सा धन चाहिए आपको? चुभना नहीं चुभना नहीं चाहिए मेरी ये बात आपको, लेकिन फिर भी मैं ये पूछना चाहता हूं कि जब माता पिता के आशीर्वाद रूपी धन से आप लोग वंचित हैं, मैं ये नहीं जानता, आपने ये नहीं कहा है, आपने लिखा है उनके संबंध खराब हैं, इसका मतलब ये भी मैं मान के चलूं कि आपके संबंध ठीक हैं, आप अपने सास ससुर की अच्छे से सेवा करती हैं, उनका सम्मान करती हैं, अगर ये भी करती हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पता चला कि वो भी नहीं कर रहे हैं और आप भी नहीं कर रही, तो फिर किस धन की बात पूछी जा रही है मुझसे? भाई एक तो बड़ा धन ऑलरेडी आप लोग खो चुके हैं, अब कौन सा धन? पैतृक धन तो आपने गंवा ही दिया। वो धन जिसकी आप बात कर रही हैं, ये मिट्टी वाला धन, वो तो मिट्टी है, मिट्टी हो जाएगा फिर। और हाँ, रही बात आपके प्रश्न की, तो द्वितीय भाव पर शनि और राहु की दृष्टि है, तो ज्योतिष शास्त्र कहता है कि दो दो विच्छेदात्मक ग्रह उस भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं। अगर शनि का स्वयं का भी घर होगा तब भी ये विच्छेदात्मक दृष्टि मानी, मानी जाएगी। उस अवस्था में कुटुंब से दूरी, उस अवस्था में धन से दूरी, पैतृक संपदा से दूरी की स्थिति उत्पन्न होती है।
ये राधिका अवस्थी हैं, इन्होंने पूछा है कि मेरे कुंडली के सप्तम भाव में सूर्य और मेरे पति के सप्तम में राहु, मेरी कुंडली के सप्तम में सूर्य और मेरे पति की सबकी कुंडली के सप्तम में राहु, मेरा मेष लग्न और उनका लग्न कुंभ है, ठीक है। हम दोनों के बीच निरंतर झगड़ा होता रहता है। हालांकि हमारा प्रेम विवाह है तो कुंडली मिलाकर विवाह नहीं किया है। मेरे पतिदेव और देव, मेरे पति देवगण और मैं राक्षसगण की हूँ, क्या उपाय करूं कि दाम्पत्य जीवन ठीक हो जाए। हालांकि यहाँ राक्षस पर मैंने जो मेरे मुंह से ऐसे एक अनायास सी हल्की हंसी आ गई, इसका मतलब प्रायः लोग समझ लेते हैं राक्षस का अर्थ एक वो राक्षस जो खून पीता हो, नहीं वो वाला नहीं, परंतु हाँ ये जरूर मैं कहना चाहता हूँ ये व्यक्तित्व की चर्चा है। यहाँ राक्षसगण की बात जो है वो व्यक्तित्व को प्रदर्शित करता है। अब देव राक्षस जब एक साथ होंगे तो ये सीधी सी बात है कि दोनों का व्यक्तित्व एक से तो मिलेगा नहीं। तो देखिए एक बात आपको बताना चाहता हूँ, अब आप लोगों ने प्रेम विवाह जब किया है तो जाहिर सी बात है जब आप प्रेम संबंध में रहे होंगे तब भी आप दोनों के बीच नोकझोंक होता होगा। देखिए याद रखिए, ऐसा हो ही नहीं सकता कि देव राक्षस एक साथ रहें और उनके बीच मतभेद न होता हो, होगा ही होगा, क्योंकि इन ये दोनों का जो व्यक्तित्व है वो आपस में कभी मैच कर ही नहीं सकता। तो पहले भी होता होगा, तो पहले तो चूंकि अब प्रेम था आप लोगों के बीच, प्रेम अब भी है, लेकिन अब विवाह के बाद वो प्रेम कहीं थोड़ा अलग हो जाता है। तो अब भी ऐसा करिए कि प्रयास करिए, वही आप दोनों, आप ही पूछ रही हैं मुझसे प्रश्न तो आप ही को बताना चाहता हूं, उसी प्रेम को फिर से ला करके सामंजस्य बिठाने की कोशिश करिए। देखिए अब उम्र के आप लोग जिस पड़ाव पर बढ़ते जा रहे हैं, अब मैं ये भी नहीं जानता कि उम्र के किस पड़ाव पर हैं आप दोनों, पर मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि अब जब विवाह हो गया है और प्रेम विवाह है तो अब बस निभा लेने में ही भलाई है, क्योंकि यहाँ कुछ भी बिगड़ता है, टूटता है या गड़बड़ होता है, अब उससे फायदा क्या होने वाला है। तो बस निभाइए। और हाँ, देव राक्षस के मध्य मतभेद होता रहेगा। मैं आप ही को सलाह दूंगा, आप ही राक्षस गण की हैं, प्रयास आप ही करिए। मैं ये नहीं कहूंगा वो देवगण के हैं तो वो गलती नहीं कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट वो भी कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट मनुष्य भी करता है गलती, गलतियां तो सभी करते हैं, पर आप राक्षस गण की हैं तो आपके अंदर ऊर्जा शक्ति ज़्यादा है, आपके पति की अपेक्षा आपके अंदर जो ऊर्जा शक्ति है नियंत्रण की वो ज़्यादा है। राक्षसगण के पास यही तो क्षमता है कि वो धारा के विरुद्ध चला जाता है। क्यों? क्योंकि उसके पास नियंत्रण है। तो आप उस नियंत्रण का इस्तेमाल करिए, खुद पर भी नियंत्रण करिए और जरूरत पड़े तो उन पर भी कर दीजिएगा, फिर दाम्पत्य भी सुखद हो जाए। सूर्य चंदेल जी हैं, इन्होंने पूछा है कि मेरी माता को ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर ओसीडी है, वो दिन भर हम सभी पर शक करती हैं। कोई भी आप घर का सदस्य एक साथ बैठ करके बातचीत करता है, उनको लगता है कि मेरे बारे में ही बातचीत हो रही है। आपसे ज्योतिष सीखता हूं वीडियो के माध्यम से। मैंने उनकी कुंडली में देखा है चंद्रमा और सूर्य एक राशि में हैं और शनि से दृष्ट हैं, लग्न में केतु, सप्तम में राहु। क्या वो कभी ठीक हो पाएंगी? क्या उपाय करें?
देखिए, जो ग्रह स्थिति आप बता रहे हैं इस पर मैंने बहुत सारे videos बनाए हैं और मैं हमेशा से कहता रहा हूं एंजाइटी डिप्रेशन के योग हैं, ये ओसीडी भी लक्षण इसी से मिलते जुलते हैं। अब सही बताऊं तो इसमें जितनी भी कुंडलियां मैंने देखी है, जितने भी मैंने रिसर्च किए, उसमें कारण क्या है पहले तो ये जान लीजिए। ये जो रोग है ओसीडी, देखिए एक आम आदमी में भी होता है, ऐसा नहीं है कि ओसीडी के रोगी ये जस्ट वैसे ही हैं जैसे बुखार, अंठानवे से दो डिग्री आगे बढ़ जाए तो बुखार उसको घोषित किया जाएगा। मैं हमेशा दिन भर रिसर्च भी करता रहता हूं, ढूंढता रहता हूं, पढ़ता रहता हूं। तो ये जो ओसीडी है इसमें कई तरह के लक्षण हैं, उसमें से एक सामान्य लक्षण ये भी है, ताला बंद करने के बाद बार बार संशय रहना कि लगता है बंद नहीं किया है। एक आम आदमी को भी होता है, आपको भी होता होगा, मुझे भी होता है। ओसीडी सबको होता है। अब एक समस्या है क्या, ये जिसको तकलीफ है इसमें भी दो तरह के लोग पाए जाते हैं। मैं दिन भर जब लोगों से मिलता हूं तो उनसे भी बात करता हूं जिनको ये तकलीफ है। कई बार ऐसे ऐसे लोगों से भी मिला हूं जो किसी बड़े पद पर हैं, डॉक्टर से मिला हूं जो इसी रोग के रोगी हैं, मैं डॉक्टर से भी मिला हूं जो इसी रोग के रोगी हैं। परंतु समस्या क्या है कि अब जिनको ये रोग है, एक तो पहले उनको पता हो कि उनको ये रोग है। कई बार रोगी ये स्वीकार ही नहीं कर पाता कि वो रोगी है, और ये इस रोग की सबसे बड़ी समस्या है। जो रोगी ये मान ले कि उसको रोग है तो फिर भी थोड़ी राहत, और रोगी माने ही नहीं कि उसको रोग है तब तो समझ लीजिए कितनी मुश्किल है। अब अगर रोगी माने तो उसके लिए मैं सबसे सरल उपाय यही कहा करता हूं, प्राणायाम, रेचक, कुंभक, पूरक। ये जो प्राणायाम मैं बताता हूं ये अपने आप में किसी वरदान से कम नहीं है। अगर ये निरंतर किया जाए तो व्यक्ति की मनःस्थिति अवश्य ठीक हो जाएगी। जिसको ये रोग है उससे प्रदोष का व्रत कराया जाए, जिसको ये रोग है उससे रविवार के दिन नमक का त्याग कराया जाए, जिसको ये रोग है उसे प्रत्येक सोमवार को शिव मंदिर में ले जाकर के शिवजी के ऊपर दूध चढ़वाया जाए। देखिए, सही बताऊं तो मेडिकल साइंस के पास भी इस रोग की जो दवा उपलब्ध है वो दवा है तो, लेकिन वो दवा किस चीज की है? ओवर थिंकिंग, थिंकिंग से बचाने की। वो व्यक्ति ओवर थिंकिंग करना बंद, बंद कर दे। जैसे सामने वाले को देखा बातचीत करते हुए तो इनके दिमाग में आया कि मेरे बारे में ही जरूर कुछ बात कर रहे हैं, जरूर जरूर षड्यंत्र कर रहे हैं। और ये एक इसी प्रकार का नहीं होता, कुछ लोगों को गुस्सा बहुत आता है, कुछ लोगों के मन में तरह तरह के विचार उत्पन्न होते हैं, ऐसा कर दूं वैसा बोल दूं। कुछ लोग ऐसे होते हैं उनका दिमाग ही उनसे ऐसी बातें बोलने लगता है। तो कुछ लोगों को पानी की शिकायत हो जाती है, दिन भर हाथ धो रहे हैं, दिन भर नहा रहे हैं, बाथरूम में घुसे तो घंटों घंटों बिता दिया। ये सब ओसीडी ही है, कई सारे लक्षणों में प्राप्त है ये। ये जो उपाय मैं बता रहा हूं ना, ये उपाय ही कारगर उपाय है। अगर आप लोग इसमें से उनसे कुछ करा सके, उनको समझा बुझा करके, तो कुछ बात बन सकती है।
भूपेंद्र गुप्ता हैं, इन्होंने पूछा है, मैं ब्याज पर पैसा देने का काम करता था, अभी मेरा 22 लाख रुपया फंस गया है, तब मैंने ज्योतिष का सहारा लिया, इसी क्रम में एक दिन आपका वीडियो देखा, मेरी कुंडली के षष्ठ में मंगल है, जैसा कि आप कहते हैं दिया हुआ पैसा वापस नहीं आता, अब मैं क्या करूं? सर जी अब क्या करिएगा? 22 लाख का पहले ये जोड़ लीजिए कि कितना सूद मिल गया है। देखिए बुरा मत मानिए, अब मैं आपको रुला भी दूंगा तो उसमें क्या मिलने वाला है, दुखी करके कि ना कहना, उसे पहले कुछ बातें ऐसा कर लें जिससे कुछ रास्ता मिले। पहले तो मुझे बताइए कि कितना आपको सूद अब तक प्राप्त हो चुका है, 22 लाख का सूद अब तक कितना पा लिया है आपने? अगर लगभग सूद पा लिया है तो चलिए भगवान की कृपा है आपके ऊपर, नहीं पाया है तब तो ये बड़ी मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। क्यों? क्योंकि आमतौर पर इस तरह के काम वाले लोग जो होते हैं वो कच्चा पैसा देते हैं, यानी कैश वगैरह ही देते हैं, यानी बहुत लोगों के पास इसके कुछ खासा प्रूफ नहीं होते। और मैंने तो ये तक देखा है कि मंगल का षष्ठ से संबंध है तो प्रूफ भी लेकर क्या कर लेंगे आप, घूमते रहिए, जब तक आप उससे लड़ेंगे और जब तक कुछ रास्ता निकलेगा तब तक तो पता नहीं क्या होगा। पर फिर भी देखिए ये है बड़ी मुश्किल स्थिति, संभावना तो ना ही है। पर आप एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूं जो ध्यान से सुनिए। मंगल षष्ठ का एक अच्छी बात भी है कि जैसे सूर्य है, जैसे शनि है, जैसे राहु से मंगल भी षष्ठ का कारक है और शत्रुहंता योग बनाता है। फलतः एक ही रास्ता बनता है कि अगर आपने उनको, देखिए वैसे तो ये काम ही बहुत खराब है, बहुत खराब काम है, ये सूद ब्याज का जो काम है बहुत खराब काम है, पर फिर भी अब कोई बहुत सारे लोग कर रहे हैं क्योंकि उनको जिनको जरूरत होती है उस समय वक्त आने पर वो मदद भी एक तरह से मानी जाएगी। पर मेरी राय है कि अगर आप सही दाम पर यानी सही सूद पर लोगों को पैसा दिए थे और आपने कोई गलती नहीं की है तो फिर सामने वाले पर चढ़कर गले में हाथ डालकर निकालने का अगर रास्ता होता हो तो वो आप कर सकते हैं, क्योंकि मंगल षष्ठ का एक अच्छा काम ये भी कराता है, गले में हाथ डालकर निकालना, निकालिए, यही उपाय है। बाकी तो गाहे गाहे बगाहे मैं तरह तरह के उपाय बताता ही रहता हूं, मैं खुद भी प्रयास करता हूं क्योंकि मैं जानता हूं इस योग को कई लोगों की, आप तो काम ही ऐसा कर रहे थे, कई लोगों ने प्रेम से दिया, कई लोगों ने रिश्तेदारी में दे दिया, कई लोगों ने ऐसे मदद के नाम पर दे दिया और वो फंस गए हैं, तो उनके लिए तो विशेष रूप से मैं उपाय बताता रहता हूं। अब आप तो खैर काम ही ऐसा कर रहे थे, मैं क्या कहूं। शिखा कुशवाहा जी हैं, लिखती हैं कि आपके ज्योतिषीय सूत्रों से बहुत से सूत्र मेरी कुंडली में लागू होते हैं। मैं मिथुन लग्न की हूं, सप्तम में मंगल है, आपने बताया था यह जातक को क्रोधी बनाता है। मेरा जन्म मंगलवार को हुआ है, क्षत्रिय वर्ण राक्षसगण, और कुंडली के दूसरे भाव में सूर्य हैं। अब मुझे लगने लगा है मेरे स्वभाव के कारण सभी मुझसे दूर हो रहे हैं, मैं क्या करूं? अरे मतलब केवल दूर होने लगे हैं नहीं, दूर हो जाएंगे। ये जितनी आप बातें बता रही हैं मतलब ये चरम है, क्रोध भी ऐसा कि अब पता नहीं आप स्त्री हैं तो कम आए, परंतु इस तरह के लक्षणों में हाथ में कोई सामान है तो पटक दिया, तोड़ दिया, मोबाइल तोड़ दिया, टीवी तोड़ दिया, जो भी मिला उसी को मार दिया उठा करके। ये क्रोध अपने चरम पर चला जाता है, क्योंकि एक तो मंगलवार के दिन का जन्म, क्षत्रिय वर्ण, राक्षस गण, ऊपर से देखा जाए तो मंगल की दृष्टि लग्न पर, मिथुन लग्न क्षणे रुष्टा क्षणे तुष्टा, मतलब दो मिनट का क्रोध और ऐसा भयंकर झंझावात कि सब तबाह हो जाए। तो ये आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लोगों का आपसे दूर होना बिल्कुल स्वाभाविक है। ऊपर से दूसरे भाव में जब सूर्य बैठे हैं तो आप बोलेंगे मीठा भी तो भी लगेगा कड़वा। क्या कर सकती हैं? सबसे पहले तो आप भी प्राणायाम करिए, मन को शांत करिए, प्राणायाम बहुत आवश्यक है। मंगलवार के दिन मसूर की दाल का दान करिए। शिव मंदिर में सोमवार के दिन जाकर के शिवलिंग पर दूध अर्पित करिए। अभी बीते दिनों एक वीडियो मैंने बताया था कि अगर हम तत्व से छेड़छाड़ करें, माफी के लिए तो बताया था मैंने कि अब आपके तत्व को भी, इसके लिए आपकी कुंडली को बाकायदा रिसर्च करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि किस तरह से आपके तत्व को, जो अग्नि तत्व आपका भयंकरतम जागृत है, क्या इसमें, क्योंकि चंद्रमा भी मिथुन लग्न में कोई बहुत कारक ग्रह नहीं है, तो क्या हम चंद्र तत्व को यानी जल तत्व को बलि करके आपके जीवन में थोड़ी शांति ला सकते हैं? अभी बड़ा बड़ा गहरा और गहन रिसर्च का विषय है। अब इसके लिए आपकी बाकायदा कुंडली को देखना और समझना होगा, इसके बाद ही मैं बता सकूंगा, लेकिन तब तक आप प्राणायाम करिए, तब तक प्राणायाम करिए और साथ ही साथ मसूर की दाल का दान करिए, इससे मंगल को थोड़ा नियंत्रण में हो, हो जाएगा, मंगल नियंत्रित होगा। संजीव शर्मा जी हैं, इन्होंने पूछा है मेरा बच्चा अभी 11 साल का है, राहु उसकी कुंडली में दसम में है और राहु की दशा आने वाली है। आप ये कहते हैं कि दसम का राहु बहुत अच्छा फल देते हैं और ये भी कहते हैं कि राहु की दशा में शिक्षा बाधित होती है, कौन सा माने? दोनों मानिए, दोनों होगा। निसंदेह दसम का राहु बहुत अच्छा है पर शिक्षा बाधित कर देगा। मैं यहां तक जानता हूं, बुरा मत मानिए, अगर आपका बच्चा पढ़ने में बहुत तेज है, बहुत बहुत, समझ रहे हैं, बहुत मतलब बहुत, तब भी वो बिगड़ जाएगा। मैंने राहु की दशा को जितना आजमाया है, जितना रिसर्च किया है, मैं प्रिय दर्शकों को बीते दिनों ही कहा था कि लगभग अब कुंडली देखते देखते लगभग एक सवा लाख के आसपास कुंडलियां देख, देख डाला, तो अब धीरे धीरे चीजों को समझने में इस कदर स्थिति आ गई है कि अब समझ में आ जाता है कि ग्रह क्या करने वाला है। तो राहु प्रायः माँ बाप कहते नहीं मेरा बच्चा तो बहुत अच्छा पढ़ रहा है, उसका लक्षण दिखेगा, थोड़ा सा रुकिए, अट्ठारह साल की ये दशा है राहु की और ये अपना प्रभाव दिखाएगा। सबसे पहले तो आपकी दशा भी बच्चे की शुरू नहीं हुई है, तो एक तो उस पर ध्यान रखिए, उससे बातचीत करिए, चिड़चिड़ापन, टेंशन, विवाद की स्थिति वो बार बार उत्पन्न करेगा। एक लाजवर्त चांदी के अंगूठे में बनवा करके मध्यमा उंगली, तो ग्यारह साल का है भी, तो आप चाहें तो गले में भी डाल सकते हैं। और इस बच्चे की माता को कहिए कि गणेश जी की खूब आराधना करें, उससे फायदा मिलेगा। शैलेंद्र सिंह जी हैं, इन्होंने प्रश्न लिखा है कि शुभ ग्रह जिस भाव में बैठते हैं, जिस भाव पर दृष्टि डालते हैं, उस भाव को लाभ पहुंचाते हैं। अब इस हिसाब से वृष तुला में गुरु और धनु मीन में शुक्र का भी प्रभाव अच्छा ही होना चाहिए। मैंने कहा था ना कि सारे प्रश्न आज सार्वभौमिक हैं और अच्छे हैं।
शुभ ग्रह जिस भाव में बैठते हैं, जिस भाव पर दृष्टि डालते हैं, उस भाव को लाभ पहुंचाते हैं, ये सिद्धांत है, सही है। इस हिसाब से वृष तुला में गुरु और धनु मीन में शुक्र का भी प्रभाव अच्छा ही होना चाहिए, बिल्कुल अच्छा होना चाहिए। ध्यान से सुनिए और ध्यान से समझिए। ऐसा थोड़ी है कि वृष तुला वालों को बच्चे नहीं होते हैं, तो अगर उनको बच्चे होते हैं, उनकी शिक्षा होती है, उनके जीवन में धन होता है, तो उसके कारक कौन है? देवगुरु बृहस्पति हैं। देवगुरु बृहस्पति ही उनके कारक हैं। देखिए, ये कारक अकारक का जो भेद है ना, ये बड़ा कमाल का एक जटिल, बड़ा कमाल का एक विषय है। शुक्र लग्न के जो जातक हैं वो मूलतः भोग वृत्ति प्रधान हैं और देवगुरु बृहस्पति भोग कारक ग्रह नहीं है। फलतः भोग के मार्ग में योग साधना बाधा ही उत्पन्न करती है, यही तो बात कह रहा है वो। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि जो तुला लग्न के हैं वो साधना नहीं कर सकते, वो पूजा पाठ नहीं कर सकते, वो देवता, देव की आराधना नहीं कर सकते, वो भी तो कर सकते हैं और उनकी भी कुंडली में संतान शिक्षा का कारक देवगुरु ही होंगे। तो ऐसा नहीं है कि उनके लिए देवगुरु कारक नहीं। और वहीं अब बात मीन की कर लेते हैं, वहीं धनु की कर लेते हैं। अब इनके जीवन काल के लिए ऐश्वर्याम सुख बाधक है। अगर आप साधक हैं तो आपके जीवन काल में ऐश्वर्याम सुख बाधक है, वही तो कह रहा है। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि अगर आप सुख भोग की ओर जाना चाहें तो आपके लिए वो शुक्र सहयोगी नहीं होंगे, शुक्र कारक नहीं होंगे। अब इसमें भी बड़ा गहरा विषय है ये कि देखना होगा किस भाव से वो संबंध बना रहे हैं, किस ग्रह से ये दोनों ग्रह संबंध बना रहे हैं, कहां इनकी दृष्टि पड़ रही है, किस भाव से संबंध। अब देखिए, मीन लग्न की कुंडली में शुक्र का संबंध कहां से है? अगर लग्न में होकर के उच्च के हो जाए, मेरे द्वारा पूर्व में भी बताया हुआ था कि ऐसा नहीं कि शुक्र उच्च का होकर के लग्न में है तो मालव्य योग नहीं बनेगा, बनेगा। ऐसे जातक को जीवन काल में सभी सुखों का भी फायदा मिलेगा, परंतु वो शुक्र जब त्रिक भाव से संबंध बना रहे हैं तो रोग की उत्पत्ति का कारण भी बनेंगे, यानी शुक्र का भोग जातक को रोगी भी बनाएगा। तो प्रिय दर्शकों, आज इतने ही प्रश्नों को लेकर के मैं ज्योतिष जिज्ञासा के इस कार्यक्रम में आपके सम्मुख उपस्थित हुआ था। यदि आपके भी मन में ऐसे कोई प्रश्न हो तो आजकल लंबे समय के अंतराल के बाद ज्योतिष जिज्ञासा बन रहा है, तो सार्वभौमिक प्रश्न हो तो और ज्यादा अच्छा रहेगा, आपके प्रश्न के सम्मिलित होने की संभावना और ज्यादा होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।